अकोला के सारे नागरिकों को मेरा प्रणाम बस वही है आज जो नबर ओफ केसिस है उसके बाद थोड़ा बहुत पैनिक देखने को मिल रहा है यहां पे मैं इस बारे में बस इतना ही बताना चाहूंगा आज जो केसिस है अकोला में आप सभी लोगों को जानका रही है जो है वहीप है आज केसिस क्यों बड़े है क्योंकि जो कांटाक्टस थे जो प्रिविसली जो पॉजिटिव हो रहे थे और उनके कांटक्ट से प्राइमरी कांटक्स जो बा सबस्कूरिकों को इसे बहुत सारे लोगों को हमने ट्रेशाओट किया और उसके बाद यह decision लिया गया था, जो crowded जगे है, जहां पर यह contact जाने के chances थे, containment zone से कप होने से पहले, तो वहाँ पे सभी लोगों को test किया जाएगा, और उसी decision के बाद, जो mask testing पिछले तीन या चार दिनों में हुआ है, मनपा की तरफ से और GMC की तरफ से, यह उसी का नतीजा है कि जितने भी crowded ऐसे जगे थे, जहां पर इनको containment zone से पहले जाने के chances थे, ऐसे सभी को वहाँ पे trace out करके उनकी testing किया गया थे, तो maximum आज भी जो 44 cases आया है, उसमें से 37 जो cases है, वो बैद पुरा containment zone से ही है, और बाकी के जो cases है, वो primary contacts है, जो पहले के positive cases थे, उनके primary contacts है, तो यहां पर मैं वही stress करना चाहूंगा कि यह moment जो है, यह panic होने की बिल्कुल इसमें जरूरत नहीं है, खासकर कुछ यहां पर मतलब एक दो local politicians ने भी यहां पर कुछ ऐसे, मतलब corporate level का एक statement था, जो panic spread कर सकता है, मैं उन लोगों से यही आवान करूँगा कि कृपिया करके, जो facts है, उसी के basis पे आप लोग जो भी public forum में, जो public statements आप लोग देते हो, ताकि यहां पर misinformation कोई भी प्रकार का spread ना होगा, public support is the most essential, आप लोगों को पहले इसमें aware होना पड़ेगा, पहले जागरती चाहिए कि आप लोगों को क्या-क्या करना चाहिए, और आपके help के बिना यहां पर बहुत सारे चीज़े हैं, जो हमें achieve करना भी यहां पर impossible है, तो पहला चीज क्या, time relax किया गया है, ठीक है, time का review बाद में किया जाएगा, लेकिन relax इसलिए किया गया है, ताकि कोई भी एक जगे पे गर्दी ना, first and foremost जो हम लोगों को precautions लेने हैं, खुपिया करके इसका पालन कीजिए आप सभी लोग, और जो भी violations आपको दिखाए देता है, जो हमारे notice में अगर नहीं आया हो, help line numbers आपको provide किये जाएंगे, खुपिया करके इसमें आप लोग, इसमें WhatsApp के भी दो help line numbers है, photos और videos के साथ भी आप लोग वहाँ पर communicate कर सकते हो,